फ्रेंड्स, मेरे रोज़ ग्लो चैनल में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और अपना बहुत बहुत ध्यान रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैंने ऑयलिंग करनी थी, मैं अपने लिए एक बढ़िया सा हेयर ग्रोथ ऑयल बना रही थी, तो मैंने सोचा चलिए वीडियो आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। मैंने रात में ऑयलिंग करनी थी और उसके लिए मुझे ऑयल प्रिपेयर करना था, बहुत अच्छा सा कोई एक बहुत अच्छा हेयर ग्रोथ वाला ऑयल, क्योंकि summers आ गई हैं, हमें चेंज करना पड़ता है चीज़ों को। तो मैंने अपने लिए एक बढ़िया सा हेयर ग्रोथ ऑयल तैयार किया है। ये देखिए, इससे पहले भी मैं इसको दो बार बना चुकी हूँ और यूज़ कर चुकी हूँ। ये बढ़िया सा हेयर ग्रोथ ऑयल बड़ी आसानी से बन जाता है। आप देख पा रहे होंगे इसमें हर्ब्स किस तरीके से तैर रहे हैं, अगर आप कैमरा में देख पा रहे हो। और आपको इस हर्ब्स के साथ ही इसको यूज़ करना है, आपको अलग नहीं करना है इन हर्ब्स को। बस आपको जितनी क्वांटिटी में चाहिए हो आप इसको छान लीजिए और अपने बालों में यूज़ कर लीजिए। पर हर्ब्स को इसमें बॉटल में पड़ा रहने दीजिए। कारण उसका ये है कि जितनी ज़्यादा देर तक ये ऑयल में पड़ा रहेगा उतने benefits day by day day by day इसके बढ़ते चले जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे देखते हैं कि ये हेयर ग्रोथ ऑयल मैंने कैसे बनाया है, कितने दिन आप इसको प्रिजर्व करके रख सकते हैं और क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें यूज़। तो फ्रेंड्स, इस हेयर ग्रोथ ऑयल को बनाने के लिए हम डबल बॉयलर मेथड का इस्तेमाल करेंगे। आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से कढ़ाई के बीच में मैंने एक कटोरा रख लिया है, गैस को ऑन कर दिया है हाई आंच पे, और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कोकोनट ऑयल। मैं आधा कटोरी के करीब कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल यहाँ पे कर रही हूँ। ये एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल है, यहाँ मैं अंदाजे से डाल रही हूँ। आप आधा कटोरी यूज़ करिएगा। अगर आप बड़े पैच में बना रहे हो तो भी इसी रेशो में सारी चीज़ों को ऐड करिएगा, मतलब आधे से एक कटोरी तो आप इंग्रेडिएंट्स को डबल कर लीजिएगा। साथ में हम ले रहे हैं इसमें हिना लीव्स। हिना लीव्स, ये ड्राई हिना लीव्स मैंने अमेज़ोन से मंगाई थी, वो लगभग मैंने एक टेबल स्पून के करीब ऐड करी हैं। हिना जो है वो विटामिन ई से, प्रोटीन और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। हमारी हेयर ग्रोथ करने में बहुत हेल्प करता है और हमारे बालों को मजबूत बनाता है। साथ में हमने इसमें ड्राई रोज़मेरी लीव्स का भी यूज़ किया है। रोज़मेरी लीव्स भी हमारे बालों की ग्रोथ में बहुत हेल्प करती हैं। और अगर आपको गंजेपन की समस्या हो रही है या किसी जगह से आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं तो वहाँ आप इसका, इस ऑयल का यूज़ करिए, देखिए आपके बाल रीग्रो होना शुरू होंगे। और सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करें एक चम्मच ब्लैक सेसमे सीड ऑयल। ये भी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है, बहुत हेल्प करता है बालों के टूटने झड़ने की समस्या को फिनिश करने में और बालों को मजबूत बनाने में। ये सारी चीज़ें हमने मिक्स करके इसमें 15-20 मिनट्स इस ऑयल को डबल बॉयलर में गर्म कर लिया। उसके बाद मैंने इसको उतार के एक बार अच्छे से कर लिया मिक्स।
इस तरीके से। और ठंडा होने पे हम इसको किसी कांच की बॉटल में पोर कर लेंगे और इसमें टेन टू फिफ्टीन ड्रॉप्स आप रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की डाल सकते हैं। आप इसको एक से डेढ़ महीना बड़े आराम से यूज़ कर सकते हैं, पर आप इसके हर्ब्स को एज इट इज़ ही रहने दीजिएगा। सेकेंड टाइम ऑयल बनाएं तो इसी में आप ऑयल पोर कर लीजिएगा एंड that's it, आपका ऑयल बन के रेडी।
आपने कितना इजी है ये हेयर ऑयल बनाना, बड़ी आसानी से तैयार हो जाता है और आप इसको बड़े आराम से डेढ़ से दो महीना प्रिजर्व करके रख सकते हैं। इसी बॉटल को आप दोबारा रिफिल कर लीजिए ऑयल से एंड that's it. In herbs को आपको बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप चार से पाँच बार इन हर्ब्स को दोबारा यूज़ कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये, जिन लोगों के बाल बढ़ते हैं पर टूटते भी हैं, बहुत टूटते हैं, बाल पतले होते चले जा रहे हैं, मतलब थिनिंग की समस्या हो रही है, बाल लंबे तो हैं पर पतले बहुत हैं, उनकी प्रॉब्लम इतनी जल्दी हल होएगी इस ऑयल से। और यकीन जानिए एक महीने के इस्तेमाल के बाद आपको खुद विजिबल रिजल्ट्स दिखना शुरू हो जाएंगे। एक महीने आपको किस तरीके से इसको यूज़ करना है, हफ्ते में एटलीस्ट दो बार, किसी भी दिन आप रात में ऑयलिंग करिए अच्छे से एंड नेक्स्ट डे आप अपने बालों को वॉश करिए और ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। साथ ही साथ आपके बाल स्मूथ, शाइनी, सिल्की बनेंगे और बढ़ते ही चले जाएंगे और आप हैप्पी हो जाएंगे, साथ ही साथ आपके बाल भी हैप्पी हो जाएंगे। वादे के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक रखिए अपना खूब खूब ध्यान, ढेर सारा पानी पीजिए, हैप्पी रहिए, हेल्दी रहिए। Take care, bye bye.